देव खरोड ने भी पर राक दे उत्ते लगाए अल्जाम केहा गाना गा के भी नहीं कर रहा पर मौट पंजाबी इंडस्ट्री दे एक्शन स्टार यानि की देव खरोड जो की आज दे समिच के से पेश्चान दे मौताज नीहन उना बलेक या रुपेंदर गान दी डाकुआ दा मुंडा काका जी डीसपी वरगियां फिल्मा दित्याने ते अपनी अधाकारी दे नाल दर्शका दा हमेशे दिल जोत्या कॉमेडियन दे तोर होते अपनी करियर दी शुरुआत करन वाली देव खरोड अज फिल्मा दे वेच वक्खो वक्रे करदार करन ले जाने जान दिने ऐसा में आक्टर अपनी ओन वाली फिल्म गांधी न करके काफी ज़्यादा सुरुखिया दे वेच ने उनना दी फिल्म जल्द ही सिनेमा करा दे वेच रिलीस होन वाली है ऐसी विचाले उनने मश्यूर सिंगर भी पराक नो लेके अपना गुसा जाहर किता एक्टर ने कहा कि फिल्म वेच गीत गौनली सब तो ज्यादा पैसे बीप राक ने ले पर सोशल मीडिया होते इस गीत नो बिल्कुल वी परमोट नी किता एक्टर ने कहा कि अजिहा नहीं करना चाहिदा क्योंकि ए दिन हमेशा नी रहनगे कि कोई वी सदा बहार सूपरस्टार बन्या रहेगा अजिहा कदे वी नी हुनदा कि कोई सदा स्टार बन के रहनदा है दासदी है कि साल 2015 देवेचो देवकरोड दी फिलम रुपेंदर गांधी रिलीज होई सी यस फिलम चो उना दे तमाकीदर किरदार नो बहुत ज़ादा पसंद कीता गया सी जस्तो बाद इंडास्ट्री चो अपने वक्रे अंदास लेई जाने जानन लगपे दासदी के इस तो पहला होना छोटे परदे अते थीटर दे उत्ते वी कम किता एतो ही अदाकारी दे खेतर दे वेचो ना दी काबलियत निकल के समने आई ते अज इंडास्ट्री दे वेचो ननो एक्शन स्टार वज़ो वी जाने जान दे ते उना दे कैना सी कि जदो प्रागदा नाम सजेस्ट किता गया सी गीत वस्ते ता उना दे वलो मना किता गया सगा क्योंकि एथी देव ख्रोड दे कैना सगा कि ओ हिंधी गाने या दे वास्ते ठीक है तंजाबी इंडास्ट्र दे वेच बहुत सरे अजो हे सिंकर ने जहे हे गायका नू लेना चाहिदा है क्योंकि इना दे ही गाणेया दे उते चीका वाज दियान है ते इस करके फिर भी उना दी टीम दे वलो बीपराग तो गाणा गवाया गया ज़स्दा नाम चन सी पर एस गाणे दी जोआ भी पराग दे वलो प्रमोशन नहीं किती गी उना इशाली स्टार बन के रवे तको जैसरी के दिनाल देव खरोड दे वलो बीपराग देली अपना गुस्दा जाहिर किता गया